Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज हम बात करेंगे h pylori से होने वाले गैस्ट्राइटिस के बारे में। फ्रेंड्स, कम से कम 50% ऐसे लोग हैं जिनको h pylori का इन्फेक्शन होता है लेकिन उनको पता ही नहीं चलता है, और केवल 20% ऐसे लोग होते हैं जिनको इन्फेक्शन होता है और उसके साथ में सिम्टम्स आते हैं। तो h pylori गैस्ट्राइटिस कॉज करने वाला एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। 1982 से पहले ऐसा कहा जाता था कि जो गैस्ट्राइटिस होता है वो आपके स्ट्रेस लेने से, आपके जंक फूड खाने से, अल्कोहल लेने से या बहुत सारे ड्रग्स वगैरह लेने से या स्मोकिंग वगैरह करने से आपको गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम होती है। लेकिन 1982 में जब ये डिस्कवर हुआ कि h pylori, जो कि एक ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है जो आपके पेट में पाया जाता है, उसके कारण गैस्ट्राइटिस होता है। h pylori, जिसको helicobacter pylori बोलते हैं, इसका पहले नाम था कंपाइलोबैक्टर पाइलोरी, जो कि आपके पेट के जो एसिडिक एटमॉस्फेयर है, जो एसिडिक जो फ्लूइड है, उसके अंदर बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। यूजुअली ये जो पाइलोरी होता है ये आपके पेट को कोई नुकसान नहीं करता है, लेकिन मौका मिलने पर ये चौका मार देता है। मतलब जैसे इसको मौका मिलता है, आपकी स्टमक की जो लाइनिंग होती है उसको करोड करने लगता है, उसमें अल्सर बनाने लगता है और उसमें घुसने लगता है, जिसके कारण ये जो आपके पेट की जो सतह के अंदर जो रहने वाला जो फ्लूइड है वो आपकी लेयर्स में घुसने लग जाता है, वहाँ पर अल्सर्स भी कॉज कर सकता है। तो h pylori से होने वाला जो गैस्ट्राइटिस है, मेनली it is because कि आपके पेट का जो पीएच है और उसमें जो पलने वाला जो h pylori bacteria है उसको जब मौका मिल जाएगा या आप इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होंगे या किसी भी और रीज़न के साथ, तब ये आपके बॉडी में साइन एंड सिम्टम्स पैदा करता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको h pylori होता है और उनको पता भी नहीं लगता है। जब इसके साइन एंड सिम्टम्स आते हैं तब वो इन्वेस्टिगेशंस जब होती हैं, जब चेक किया जाता है तो पता चलता है कि वहाँ पर पाइलोरी का इन्फेक्शन है। तो जो h pylori का इन्फेक्शन है ये आपके पेट पे जब होता है तो क्या-क्या सिम्टम्स कॉज करता है वो हम जान लेते हैं। और क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपको h pylori का इन्फेक्शन भी होगा और आपको पता भी नहीं होगा। तो पहली चीज़ जो ये कॉज करता है वो है पेन। आपके पेट में दर्द होता है, स्पेशली रात में होता है जब आप खाली पेट होते हैं और कुछ खाने के बाद आपके पेट को रिलीफ मिल जाता है। लेकिन जब आप कुछ खाते हैं तो खाने के साथ में आपके पेट में गैस बहुत बनती है। इतनी गैस बनती है कि बर्पिंग करके भी आपको आराम नहीं मिलता है, डकारें बहुत आती हैं, मुंह में खट्टा पानी, क्योंकि एसिड बहुत ज़्यादा अंदर है तो वो ऊपर को आता है, एसिड आता है। एक बार खाने के बाद बहुत देर तक आपको भूख नहीं लगती है, शाम हो जाती है, रात हो जाती है, सुबह का खाया हुआ अभी तक पचा नहीं हुआ है, वेरी स्लो डाइजेशन आपका हो जाता है। एपेटाइट बहुत ही कम हो जाती है, आपको भूख तो लगती है लेकिन आप जब खाने की कोशिश करते हैं तो आप उतना नहीं खा पाते जितनी आप भूख लगी हुई होती है।
इसके अलावा आपका वेट लॉस होता रहता है, आपको पता भी नहीं लगता कि मेरा क्यों वेट लॉस हो रहा है और वेट लॉस आपका होता रहता है। इसके अलावा अगर अल्सर्स वगैरह बन गए हैं, जो h pylori है वो आपके इस जो स्टमक है उसके म्यूकोजा को अगर अल्सरेट कर चुका है तो आपको ब्लड आ सकता है, स्टूल ब्लैक कलर का हो सकता है, टेरी हो सकता है और जितने तरह के जो सिम्टम्स होते हैं जैसे कि नॉइंग टाइप का पेन होता है, जैसे लगता है कोई स्क्रैप डाउन कर रहा है आपके पेट को, बहुत ही सीवियर काइंड ऑफ पेन हो सकता है आपको। तो जितने भी स्टमक रिलेटेड सिम्टम्स होते हैं कि आपको इंडाइजेशन है, बर्पिंग है, कॉन्स्टिपेशन, इवन कॉन्स्टिपेशन भी होता है, स्टूल्स में ब्लड आ रहा है, ये सारे सिम्टम्स h pylori bacteria में, h pylori के होने वाले गैस्ट्राइटिस में पाए जाते हैं। और फ्रेंड्स कई बार नॉजिया और वॉमिटिंग भी देखने को मिलती है और हर वक्त पेशेंट एकदम प्रोस्ट्रेटेड फील करता है, वीक फील करता है, क्योंकि जो भी वो खा रहा है उसके न्यूट्रिशन, उसका न्यूट्रिएंट्स उसको नहीं मिल रहा है। अब जान लेते हैं कि h pylori का जो इन्फेक्शन होता है किसी को आता कैसे है। तो h pylori का इन्फेक्शन ज़्यादातर बच्चों से शुरू हो जाता है, क्योंकि बच्चों में जो हाइजीन होता है वो थोड़ा कम होता है, सैनिटेशन थोड़ी कम होती है, तो ज़्यादातर जो लोग बहुत ज़्यादा शेयरिंग करते हैं, जहाँ पर किसी को इन्फेक्शन ऑलरेडी है उसके सलाइवा से, उसके स्टूल के कंटामिनेशन से, उसके यूरिन कंटामिनेशन से, अगर कंटामिनेटेड वाटर पी लिया तो उसके कारण h pylori का जो बैक्टीरिया होता है वो ट्रांसफ़र हो जाता है। h pylori का बैक्टीरिया सलाइवा से भी ट्रांसफ़र होता है। तो मोस्टली ऐसा देखा जाता है कि जो लोग स्लम्स में रहते हैं या क्राउडी एरियाज़ में रहते हैं, या हम जैसे जैसे डेवलपिंग कंट्री हमारे इंडिया है यहाँ पर, तो यहाँ पर h pylori बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो हेल्थ के लिए जो एक हैंड वॉश करके खाना है या साफ़ पानी पीने की जो व्यवस्था है वो कई बार नहीं हो पाती है, तो कई बार चांसेस बन जाते हैं कि h pylori का जो बैक्टीरिया वो पनप रहा होता है और दूसरे को भी ट्रांसफ़र हो रहा होता है। तो मोस्टली इन क्राउडेड प्लेसेस जो अनहाइजीनिक फूड हम खाते हैं, अनहाइजीनिक पानी पीते हैं, उन सबसे h pylori का जो बैक्टीरिया है वो ट्रांसफ़र होता है। तो सिम्टम्स हमने जान लिया, हमने रीज़न जान लिया कि हमारे पेट में कहाँ से आया। अगर फैमिली में किसी को h pylori होता है तो दूसरे को भी h pylori होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब हम जानते हैं मैनेजमेंट टिप्स के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स है जो अगर आप जान जाएंगे तो बहुत हद तक अपने जो सिम्टम्स आपको h pylori से आ रहे हैं उनको खुद मैनेज कर सकते हैं। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया कि h pylori का जो बैक्टीरिया होता है वो आपके पेट में जो फ्लूइड पाया जाता है उसके पीएच में पलता है। मतलब आपके पेट का जो पीएच होता है वो डेढ़ से लेकर साढ़े तीन तक होता है, इस मतलब बहुत ही हाईली एसिडिक होता है। तो अगर आप और एसिड वाली चीज़ें खाएंगे और खट्टी चीज़ें खाएंगे तो उस बैक्टीरिया को पनपने का और अच्छा मौका मिलेगा। तो खट्टी चीज़ों को आपको बंद कर देना है अगर आपको गैस्ट्राइटिस है। और इसलिए ऐसा होता भी है कि जो लोग का गैस्ट्राइटिस होता है उनको खट्टी चीज़ें सूट भी नहीं करती हैं, बट स्टिल अगर आप खट्टी चीज़ें खाते हैं और आपको पेट की समस्या है तो आप खट्टी चीज़ों को बिल्कुल बंद कर दें। खट्टी चीज़ों को खाने से जो अल्सर वगैरह होते हैं वो भी बढ़ जाएंगे और आपको वाटर ब्रश मतलब मुंह में खट्टा पानी आना, ये सब चीज़ें भी कंटिन्यू होती रहेंगी। इसके अलावा आपको ठंडा दूध पीना है, फ्रिज का रखा हुआ एकदम चिल्ड मिल्क को सिप सिप करके पीना है।
ये दूध क्या करेगा, ये आपकी जो आते हैं, ये जो आपका स्टमक का म्यूकोजा है वहाँ पर एक फैट की लेयर जमा कर देता है और जिससे भी जो एसिड होता है वो सब म्यूकोजा वगैरह में उसके अंदर की लाइनिंग्स में नहीं जाता है। तो एक लेयर बनाने का काम करता है और बहुत ही अच्छा होता है और दर्द में भी आपको आराम मिलता है। तो एक ग्लास ठंडे मिल्क का सभी जिनको भी गैस्ट्राइटिस की समस्या होती है उनको लेना चाहिए। और फ्रेंड्स इसके अलावा आपको अगर स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं तो इमीडिएट उसको बंद कर देना चाहिए। स्पाइसी फूड है, जंक फूड है, वो तो आपको बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। ठंडा पानी या लॉट ऑफ वाटर, मतलब चाहे नॉर्मल पानी पी सकते हो या ठंडा पानी पी सकते हो। फ्लूइड आपको अच्छा लेना है, ये आपको फ्रस्ट्रेशन से, वीकनेस से, हर चीज़ से आपको सेव करेगा। और इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपने खाने का जो समय है वो निर्धारित करना पड़ेगा। अपने खाने को फिक्स टाइम पर खाना है, क्योंकि अगर आपने थोड़ी देर तक खाना खाने का टाइम है, आपके पेट में फूड नहीं है और उसके बाद फिर प्रॉब्लम्स आपको बढ़ जाती है, क्योंकि एम्प्टी अगर आपका पेट है तो एसिड उसमें जो बैक्टीरिया है वो ज़्यादा परेशान आपको करता है। तो आपको खाना फिक्स टाइम पे लेना है, अपने खाने का जो साइकिल है वो फिक्स रखना है। अगर आप आठ बजे डिनर ले लेते हैं तो आठ बजे आपको डिनर ले लेना है। सुबह का जो साइकिल है वो भी इसी तरह से फिक्स रखना है। तो फूड साइकिल को फिक्स रखना है, फिक्स टाइम पे आपको खाना है। और उसके अलावा स्ट्रेस को अवॉइड करना है। स्ट्रेस का डेफिनेटली एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है गैस्ट्राइटिस में। So any of the patient who is suffering with the gastritic issue, आपको मैनेज करना पड़ेगा अपने स्ट्रेस को, कैसे आप रिलीज़ कर सकते हैं और वो सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी। अब बात करते हैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन की that are very very effective and that have given excellent results in cases of gastritis and stomach related issues. तो पहली दवा जो गैस्ट्राइटिस के केस में नंबर वन आती है वो है nux vomica. Nux vomica ऐसे लोगों के अंदर बहुत अच्छा काम करती है जिन लोगों ने बहुत समय तक अल्कोहल कंज्यूम किया है, बहुत समय तक स्मोकिंग किया है और वज़न उनका काफ़ी ज़्यादा है, स्ट्रेस बहुत ज़्यादा लेते हैं और उनको अभी गैस की समस्या बन चुकी है, जिसको इंडाइजेशन रहता है, स्ट्रेस के कारण रहता है और स्टूल्स नहीं पास होते हैं सही से, या स्टूल पास करने के लिए जाते हैं, घंटों घंटों बैठे रहते हैं लेकिन तभी भी लगता है कि पूरी तरह से पेट साफ नहीं हुआ है, ये फीलिंग रहती है। खाना खाने के लिए बहुत तरह की जो क्रेविंग्स होती है वो बहुत तरह की क्रेविंग्स उनको होती है। तो अगर ऐसे सिम्टम्स रहते हैं तो पहली जो दवा आपको लेनी है गैस्ट्राइटिस के केस में that should be nux vomica and ये इसकी जो पोटेंसी होती है इसको लोअर पोटेंसी से ही आपको स्टार्ट करना है। अगली दवा की बात करते हैं। अगली दवा है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम उन लोगों के लिए अच्छी दवा है जिन लोगों का जो जो प्रॉब्लम होती है वो यूरिक एसिड डायथेसिस से रिलेटेड रहती है। मतलब आ, आ, उनको टेंडेंसी रहती है स्टोन्स वगैरह फॉर्म करने की और हमेशा खट्टी चीज़ें खाने का जिनको मन करता है और जिनको बहुत ही क्रॉनिक गैस की प्रॉब्लम रही है लोअर एब्डोमेन में स्पेशली Lycopodium is specially given in cases of अगर गैस नीचे से ज़्यादा पास करते हैं और हर वक्त आप गैस उतनी बनी रहती है जितनी पास करते हैं, वहाँ पर लाइकोपोडियम बहुत अच्छी दवा है। तो लाइकोपोडियम को भी आप लोअर पोटेंसी से स्टार्ट करें। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है चाइना। चाइना एक बहुत अच्छी दवा हो जाती है जहाँ पर आपको गैस्ट्राइटिस के केस में नाउजिया भी हो रही है, वॉमिटिंग भी हो रहा है, वीकनेस, प्रोस्टेशन, ठंडा पसीना आपको हो रहा है, कुछ करने का मन नहीं कर रहा है और आपके हीमोग्लोबिन भी कम हो गए हैं। क्योंकि गैस्ट्राइटिस के केस में अगर अल्सर्स बन गए हैं, गैस्ट्रिक अल्सर्स बन गए हैं, तो वहाँ पर आपको ब्लड लॉस हो सकता है और उससे हीमोग्लोबिन आपका डाउन हो सकता है। तो अगर ये सारे सिम्टम्स मिलते हैं और जो गैस होती है पूरे पेट में भरी रहती है, ऐसे डिस्टेंडेड फीलिंग अगर आपको होती है, तो आप वहाँ पर चाइना मेडिसिन से स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट एक दवा की बात करते हैं। नेक्स्ट दवा है आयरिस वर्सिकलर। ये एक स्पेसिफिक मेडिसिन है जो कि मैं आपको शेयर कर रही हूँ गैस्ट्राइटिस के लिए। मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस इस दवा के साथ बहुत ही अच्छा है और इस दवा से हर एक patient almost seventy to eighty percent patient में गैस्ट्राइटिस के इशू में बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। इसमें पेशेंट को वॉमिट का हमेशा फीलिंग रहता है, हमेशा उसको लगता है कि वॉमिट करके उसको थोड़ा रिलीफ मिलेगा, बिल्कुल खट्टा पानी वो रिलीज़ करता है और साथ के साथ उसको हेडेक बहुत ज़्यादा बना रहता है। तो गैस्ट्राइटिस और हेडेक अगर दोनों साथ में कंबाइंड होके आ रहे हैं तो you have to take the medicine Iris versicolor and you take this medicine in thirty potency. Next एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन की बात करूंगी, वो है हाइड्रेस्टिस का मदर टिंचर और एबिस कैनाडेंसिस का मदर टिंचर। ये दोनों ही जो मेडिसिन होती हैं ये आपके पेट के म्यूकोजा के ऊपर काम करती हैं, मतलब आपके पेट के लाइनिंग के ऊपर काम करती हैं। आपके पेट की जो लाइनिंग होती है, चाहे वो अल्सरेटेड कर दी गई हो, h pylori ने कर दिया हो, उसको अल्सरेटेड कर दिया हो, वीक हो गई हो, स्लाफिंग हो रही हो वहाँ पर और इनडाइजेशन आपको बहुत ज़्यादा हो रहा हो, वहाँ पर इन दोनों मेडिसिन के कॉम्बिनेशन को अगर आप लेते हैं, अगर आपको गैस्ट्राइटिस है तब तो आपको ज़रूर लेना है, अगर आपको नहीं भी है और आपको डाइजेशन वगैरह अच्छे से नहीं होता है then also you have to take this this medicine. और इसकी जो कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा इसका रिजल्ट रहता है। तो इस मेडिसिन को अगर आपको लेना है तो दोनों को मदर टिंचर फॉर्म में लीजिए और आधे ग्लास पास पानी में दोनों के 10-10 बूंदें डाल करके दिन में तीन बार या दिन में दो बार भी आप ले सकते हैं। और कम से कम एक से डेढ़ महीने, दो महीने तक लगातार इसको लेने से आपका पेट बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएगा, उसका डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाएगा और गैस वैस की समस्या जो बहुत पुरानी चलती चली आ रही है उसमें भी आपको रिलीफ मिलेगा। तो this these are the few medicine जो कि बहुत अच्छा काम करती हैं गैस्ट्राइटिस के केसेस में और h pylori को भी हटाने में ये दवाइयाँ बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। तो h pylori अगर आपको पॉजिटिव है तब आप इन दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इसका जो ट्रीटमेंट है वो लंबा चलता है, कोई 10-15 दिन में h pylori से इन्फेक्शन से आप फ्री नहीं हो सकते हैं। कंसिस्टेंट रहना पड़ता है ट्रीटमेंट में, मेडिसिन के साथ में अपनी डाइट एंड लाइफस्टाइल को भी चेंज करना पड़ता है।
जो भी आप, जो भी आपका रीज़न बन के आ रहा है उसको भी देखना पड़ता है और साथ के साथ अपने हाइजीन को मेंटेन करना is very very important in case of H pylori, क्योंकि आपको इस बात का ध्यान रखना होता है कि आपके कारण किसी और को भी इन्फेक्शन ना चला जाए, क्योंकि अगर आपको इन्फेक्शन हुआ है it means कि ये इन्फेक्शन भी आपको कहीं से आया है। तो इस बात का ध्यान रखना है। h pylori का आप ट्रीटमेंट लीजिए और श्योरली आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी h pylori और इसको homeopathic treatment के बारे में। I hope कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगी। अगर आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करना चाहते हैं तो अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके। Wishing a very good health. Thanks for watching.